आज हम झटपट इस टेस्टी मिठाई को बनाकर तैयार करेंगे और घर के सामानों से ही आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं, जो आप सभी को बहुत पसंद आएगी। आप इसे एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो आइए चलिए शुरू करते हैं रेसिपी की।
नमस्कार, Anita Classy Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ले लिया है। अब हम इसमें सूजी एक तिहाई कप डालेंगे। यहाँ पर मैंने बारीक वाली सूजी लिया है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो उसे ग्राइंडर में डालकर हल्का सा पीस लें। अब इसे हम डाल लेते हैं, फिर धीमी आंच में लगातार चलाते रहेंगे। आंच को बिल्कुल भी तेज ना करें। इसे हमें धीमी आंच में ही भूनना है। इसे हमें भूनते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। इसे हमें लाल नहीं करना है। ये अच्छे से भून चुकी है। अब हम इसमें एक बड़ी चम्मच देसी घी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे। आप चाहे तो घी को स्किप भी कर सकते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब सूजी अच्छे से पक गई है। इसका हमें कलर चेंज नहीं करना है, बस इसमें से अच्छी खुशबू आने लगे तब तक भूनना है। अब गैस को ऑफ कर देते हैं और इसे प्लेट पर निकाल लेते हैं। अब हम इसी कढ़ाई में आधा कप चीनी डालेंगे और इसी के साथ एक कप पानी डालेंगे। फिर हम चीनी को घुलने तक पकाएंगे। चाशनी में उबाल आ चुकी है। इसे हम मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। चाशनी को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्की सी चिपचिपापन होनी चाहिए। अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालकर मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इलायची को कूट कर भी इसमें डाल सकते हैं। ये अब अच्छे से मिक्स हो गई है। इसे अब हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, बिल्कुल इसका हल्का सा हनी के जैसा चिपचिपापन होना चाहिए। इसे हमें एक या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और फिर इसमें हम एक कप नारियल का बुरादा डाल देंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। दो मिनट तक हमें इसे भूनते हुए पकाना है। दो मिनट हो चुके हैं इसे भूनते हुए। अब हम इसमें भुने हुए सूजी को डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेंगे। फ्लेम को आप लो पर ही रखकर इसे भूनें।
इसे हमने दो मिनट के लिए भून लिया है। अब हम इसमें मावा का टेस्ट देने के लिए दो बड़ी चम्मच Milk Powder डालेंगे। आप चाहे तो इसकी जगह मावा भी डाल सकते हैं। इससे मिठाई में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं यहाँ दो बड़ी चम्मच Rose syrup डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसमें कलर भी ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप Rose syrup की जगह केसर को दूध में भिगो कर भी डाल सकते हैं, उससे भी अच्छा कलर आएगा। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारी मिठाई का डो अच्छे से पक चुका है, किनारों से कढ़ाई को छोड़ने लगा है। अब गैस को ऑफ कर देंगे और इसे प्लेट पर निकाल लेंगे। प्लेट में निकालने के बाद इसे अब हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। डो ठंडी हो चुकी है। अब हम मिठाई बनाना शुरू करते हैं। हाथों में हल्का सा ऑयल या फिर घी लगा लें। फिर डो से हम एक नींबू के आकार का हिस्सा लेकर रोल करेंगे, फिर सिलेंडर शेप दे देंगे। आप अपने मनपसंद अनुसार शेप दे सकते हैं। यहाँ पर मैंने नारियल का बुरादा लिया है। अब हम इस मिठाई को इसमें हल्का हल्का कोट कर लेंगे और इसे प्लेट पर रखते जाएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताया है। बस हमें छोटा सा डो लेकर रोल शेप देना है, फिर इसे सिलेंडर शेप में करना है। उसके बाद हमें नारियल के बुरादे में इसे हल्का हल्का कोट कर लेना है। इसी प्रकार हम सारे सूजी के रोल को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखा आपने कितनी आसानी से ये बन जाती है। अब हम इसे थोड़े से पिस्ता से गार्निश कर देंगे। ये बिल्कुल Optional है, आप इसकी जगह काजू से भी गार्निश कर सकते हैं। तो तैयार है हमारी झटपट मिठाई बनकर। तो आप भी इस फेस्टिवल में इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट के द्वारा मुझे बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ मेरे चैनल Anita Classy Kitchen को सब्सक्राइब जरूर करें। ये दिखने के साथ साथ खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होती है, तो आप इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।